जय हिंद दोस्तों। तो आज हम देखेंगे अपना set number 77 5000 plus MCQ marathon series को। तो दोस्तों लेक्चर की पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा so please subscribe the channel. दोस्तों हम भी आज क्या है कि 10 क्वेश्चंस को देखेंगे, तो आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है which one of the following statement best defines endemic species. तो दोस्तों ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है। जैसे एंडेमिक स्पीशीज़ की बात कर रहा है ना, तो यहाँ पर क्या होता है, कोई भी एक स्पीशीज़ होती है वो पूरी दुनिया के अंदर में, यानी कि वो फाइंड आउट होती है किसी पर्टिकुलर लोकेशन पर, तो उसको बोला जाता है एंडेमिक। सपोज करो यहाँ पर इंडिया में कोई एक चीज़ पाई जाती है, सपोज करो गुजरात के अंदर में, वो यहाँ पर गुजरात में ही पाई जाएगी, पूरे इंडिया में, या इंडिया में कह लो या फिर पूरे वर्ल्ड में कह लो। तो जो एक पर्टिकुलर प्लेस होता है वहाँ पर कोई भी चीज़ पाई जाती है उसको बोला जाता है एंडेमिक स्पीशीज़। तो अब यहाँ पर देखते हैं क्या कहता है ये स्टेटमेंट। कह रहा है species confined to a limited region for their distribution. So दोस्तों यहाँ पर पहली स्टेटमेंट देख के ही लग रहा है कि ये वो बता रहा है कि यहाँ पर जो भी स्पीशीज़ मिलती है एक लिमिटेड रीजन में देखने को मिलती है, अगर उसके पूरे डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो। बाकी और स्टेटमेंट को हम पढ़ेंगे। कह रहा है endemic species group of organisms that are very uncommon, scarce और इनफ्रिक्वेंटली एनकाउंटर्ड। सो दोस्तों ये तो स्टेटमेंट पूरी पूरी गलत हो जाएगी। सी स्टेटमेंट को देखते कह रहा है species selected to an act as an ambassador, icon और symbol for a defined habitat issue, campaign और इन्वायरमेंटल कॉज, ये भी गलत हो जाएगी। फोर कह रहा है species that arrive first in a newly created environment that through and through their interactions with one another builder, तो ये भी स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। तो हमारा क्या है, पहली ही स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक होगी। सेकंड क्वेश्चन को देखेंगे, क्या रहा है which one of the following statement best defines the term bioprospecting. So दोस्तों आप ऐसे समझो जैसे कोई भी हमारा क्या है कि जैसे कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी है, आपने देखा ये 1992 के अंदर में लाया जाता है रियो अर्थ समिट के तहत में। तो यहाँ पर बात करी जाती है कि कैसे हम बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व कर सकते हैं। लेकिन आपने यहाँ पर देखा होगा कि जैसे हमारे बहुत सारे प्लांट्स वगैरह देखने को मिलते हैं, इनसे क्या है कि इनका एप्लीकेशन अगर हम यूज़ के टर्म्स में बात करें तो हम मेडिसिन्स में यूज़ करते हैं। तो अगर हम इन प्लांट्स को मेडिसिन्स में यूज़ करेंगे तो हम कह सकते हैं कि हमको क्या करना पड़ेगा, कमर्शलाइजेशन करना होगा। तो अब अगर ज़्यादा कमर्शलाइजेशन करेंगे तो हम कह सकते हैं कि इसको हम कंजर्व नहीं कर रहे बल्कि डिग्रेड कर रहे हैं। तो फिर ये बायो प्रोस्पेक्टिंग का मतलब क्या होता है कि सपोज करो को हम क्या करेंगे, सबसे पहले रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेंगे किसी भी एक जो भी स्पीशीज़ है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने के बाद में हम क्या है उससे प्रोडक्ट बना देंगे। जब प्रोडक्ट बना देंगे तो हम उसका क्या करेंगे, कमर्शियलाइजेशन कर देंगे। जब कमर्शियलाइजेशन हम एक बहुत हाई लेवल पर करेंगे तो हम उसके बाद में क्या है स्ट्रेटजी बनाएंगे कैसे हम उसको कंजर्व कर सकते हैं। तो इसी ये जो एक तरीके से सिस्टमेटिक हमको स्टडी या फिर रिसर्च देखने को मिलती है, इसको बोला जाता है बायो प्रोस्पेक्टिंग। तो ये हो गया हमारा बेसिक। अब यहाँ पर स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, कह रहा है degradation of the materials into environmentally acceptable products by the action of naturally available micro organism. So दोस्तों ये तो स्टेटमेंट ही अलग से लग रही है तो गलत हो जाएगी। फिर कह रहा है exploring molecular genetic and species level diversity for products of economic importance. So दोस्तों हमने यहाँ पर देखा अपनी बेसिक डेफिनेशन को, यानी कि हमने कंसेप्ट को समझा। तो यहाँ पर यूपीएससी हमसे डेफिनेशन इस तरीके से पूछेगा, हमको क्या है थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। तो हमको ये वाली स्टेटमेंट देख के समझ में आ रहा है कि इसके अंदर में हम क्या करेंगे, कोई भी मॉलिक्यूलर या फिर जेनेटिक या फिर कोई भी स्पीशीज लेवल पर हमको कोई भी डाइवर्सिटी देखने को मिलती है और उससे हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट बनाएंगे जो एक इकोनॉमिक वैल्यू का होगा। तो हमारी ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। बायो प्रोस्पेक्टिंग का मतलब यही होता है। अब यहाँ पर थर्ड स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, इसकी क्या रहा है, concentration of a toxin such as pesticides in the tissues of tolerant organi-, organisms at successively higher levels in a food chain. ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। फोर्थ कह रहा है process of extraction of metal from their ores through the use of living organisms, ये भी स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। तो हमारा जो आंसर होगा वो यहाँ पर बी हो जाएगा। अब यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन को देखेंगे, क्या रहा है, in the context of the financial services institutional bureau यानी कि FSIB consider the following statement. So दोस्तों अभी आपने न्यूज़ में देखा होगा हमारा इससे पहले बैंक बोर्ड ऑफ ब्यूरो था, अब इसको रिप्लेस कर दिया गया एफएसआईबी से, यानी कि फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशनल ब्यूरो। तो आपने देखा होगा कि ये जो बैंक बोर्ड ऑफ ब्यूरो है ना, ये क्या करता था, जो भी एमडी कह लो या फिर मैनेजिंग डायरेक्टर होते थे हमारे बैंकों के, उसको ये रिकमेंडेशन देता था कि इस आदमी को बैंक का एमडी या फिर बनाना चाहिए। लेकिन अब यहाँ पर जो एफएसआईबी है इसको रिप्लेस इसलिए कर दिया गया क्योंकि इसमें बोला जा रहा था ये जो बैंक बोर्ड ऑफ ब्यूरो है इसके पास में इतनी पावर नहीं है जो हमारे पब्लिक बैंक है यानी कि जो सरकारी बैंक है इनके एमडी को अपॉइंट कर सके, तो इसलिए क्या है इसको रिप्लेस कर दिया गया एफएसआईबी के द्वारा। तो यहाँ पर जो भी प्रॉपर्टी वगैरह एसेट्स वगैरह बैंक बोर्ड ऑफ ब्यूरो के थे, अब इसके सारे के सारे जो है एफएसआईबी को दे दिए गए हैं। तो अब यहाँ पर अपनी स्टेटमेंट पढ़ेंगे एफएसआईबी से रिलेटेड। तो यहाँ पर कह रहा है कि it will be the sole entity for recommendations related to the appointment of the whole time director as well as the non-executive chairman of the public sector bank. So दोस्तों ये स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर एफएसआईबी के बारे में बात कर रहा है। तो अब यहाँ पर इसकी एक चीज़ और, यहाँ पर जो इसका चेयरपर्सन होगा ना वो यहाँ पर वो आदमी होगा जिसको फाइनेंशियल सेक्टर में नॉलेज होगी और कम से कम 25 साल का उसका एक्सपीरियंस होना चाहिए हमारे फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर में, तो उस आदमी को बनाया जा सकता है इसका चेयरपर्सन।
FSIB का। सेकंड स्टेटमेंट कर रहा है a joint secretary of the ministry of finance is deemed to be the ex officio chairperson of the FSIB. So दोस्तों ये तो स्टेटमेंट पूरी पूरी गलत हो जाएगी। 25 साल के एक्सपीरियंस की जरूरत है जिसको फाइनेंस की फील्ड में ज़्यादा नॉलेज वगैरह है। थर्ड कह रहा है after the formation of the FSIB all assets interest and liabilities of the bank board bureau will be transferred to the FSIB. So दोस्तों ये स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी, तो जो हमारा आंसर होगा यहाँ पर बी होगा, यानी कि वन एंड थ्री स्टेटमेंट हमारी यहाँ पर ठीक है। अब फोर्थ क्वेश्चन को देखेंगे, क्या रहा है कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स। यहाँ पर एक तरफ नेशनल पार्क दिए हैं इसने, दूसरी तरफ स्टेट दिया है। सो दोस्तों आप यहाँ पर देखोगे जैसे ये इंडिया का मैप हो गया, तो अब यहाँ पर कह रहा है ताडोबा नेशनल पार्क, ये उत्तराखंड में है। सो दोस्तों ये स्टेटमेंट हमारी गलत हो जाएगी। आप यहाँ पर देखोगे जैसे हमको यहाँ पर महाराष्ट्र देखने को मिलता है ये इस तरीके से, तो आप यहाँ पर देखोगे बिल्कुल इस तरफ, तो महाराष्ट्र के अंदर में चंद्रपुर नाम की जगह, वहाँ पर हमको ये महाराष्ट्र में ताडोबा नेशनल पार्क देखने को मिलता है। फिर ये बांधवगढ़ नेशनल पार्क की बात कर रहा है, ये मध्य प्रदेश के अंदर में, तो ये हमारी स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो आप देखोगे ये क्या है कि ये जैसे मध्य प्रदेश हो गया, तो इसके ईस्टर्न साइड पर हमको यहाँ पर ये बांधवगढ़ नेशनल पार्क देखने को मिलता है। फिर कह रहा है दुधवा नेशनल पार्क उत्तर प्रदेश में, ये भी स्टेटमेंट हमारी ठीक है। आप यहाँ पर देखोगे जैसे ये उत्तर प्रदेश का हो गया, तो यहाँ पर हमको इस तरफ क्या है कि ये लखीमपुर खीरी में दुधवा नेशनल पार्क देखने को मिलता है। तो हमारा जो आंसर इसमें करेक्ट होगा वो सेकंड एंड थ्री यानी कि बी वाला यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब फिफ्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है which of the following substances can cause depletion of the ozone layer. So दोस्तों आपने देखा होगा जैसे हमारा जो एटमॉस्फेयर है ना, हमको क्या है कि पांच एक तरीके से जो लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर है वो हमने पांच पार्ट्स में क्लासीफाई कर रखी है। तो आप देखोगे सबसे पहले जो आती है वो आती है ट्रोपोस्फेयर, फिर उसके बाद में आप देखोगे स्ट्रेटोस्फेयर आती है, फिर उसके बाद में मीजोस्फेयर आती है, फिर उसके बाद में आती है हमारी थर्मोस्फेयर, फिर उसके बाद में आती है हमारी सबसे एंड में एक्सोस्फेयर। तो ये जो स्ट्रेटोस्फेयर है ना, इसके अंदर में हमको देखने को मिलते हैं जो एरोप्लेन्स उड़ाए जाते हैं, यानी कि जो इधर से उधर एरोप्लेन से जाते हैं, इंटरनेशनल ट्रैवल करते हैं, वो स्ट्रेटोस्फेयर में उड़ते हैं। और जो हमको ओजोन लेयर मोस्टली पाई जाती है वो हमको इस स्ट्रेटोस्फेयर में ओजोन लेयर देखने को मिलती है। तो अब यहाँ पर जैसा आपने देखा होगा कि जो सन की यूवी रेज है, अल्ट्रावायलेट रेज है, ये क्या करती है, हमारी ओजोन लेयर्स को डिप्लीट कर रही है। अब यहाँ पर ऐसे समझो जो ओजोन लेयर का डिप्लीशन है ना, इसका मतलब होता है कि जो ओजोन लेयर की थिकनेस है वो बहुत पतली होती जा रही है, यानी कि थिकनेस क्या हो रही है, बहुत ज़्यादा थिन हो रही है। तो हम कह सकते हैं इसके दो मेन फैक्टर है, एक तो नेचुरल हो गया और एक आप ऐसे समझो एंथ्रोपोजेनिक हो गया, यानी कि इंसानों के द्वारा। तो नेचुरल में जैसे सन की रेज हो गई है ना, ये क्लाइमेट चेंज वगैरह हो रहा है, तो ये एनिम जो हम ह्यूमन वाले हैं फैक्टर्स है, तो हम क्या कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा केमिकल रिएक्शंस वगैरह या फिर ग्लोबल वार्मिंग कह लो, हम ग्लोबल टेम्परेचर को यूज़ कर रहे हैं, ऐसी गैसेस को यूज़ कर रहे हैं जो ओजोन लेयर को क्या है वो थिन कर रही है। तो इसके अंदर में बहुत सारी गैसें आती है, जैसे आपने सुना होगा ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गई, ब्रोमाइड हो गई, क्लोरीन, ये सारी चीज़ें, मीथेन हो गई। तो ये क्या कर रही है, ओजोन लेयर को डिप्लीट कर रही है। तो इसी में ये पूछ रहा है कि कौन से सब्सटेंसेस जो है वो डिप्लीट कर रहे हैं ओजोन लेयर को। तो कह रहा है कार्बन टेट्राक्लोराइड, मिथाइल ब्रोमाइड और क्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन। सो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि तीनों स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी जो हमारा क्या कर रही है, ओजोन लेयर को डिप्लीट कर रही है। तो हमारा जो आंसर इसमें हो जाएगा वो डी हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या है कि बहुत सारी गैसेज है, आप क्या है कि इसको लिस्ट बना करके अपने उसमें ये एक बार पढ़ सकते हो कि कौन कौन सी गैसेज हैं जो डिप्लीट कर रही है ओजोन लेयर को। अब सिक्स क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है with reference to wild life protection act 1972 consider the following statement. So दोस्तों आपने देखा होगा कि जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है एक तरीके से कॉम्प्रहेंसिव एक्ट है जो हमको बताता है कि हम कैसे वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो आपने देखा होगा कि इससे इसके अंदर में पहले छः शेड्यूल्स होते थे, लेकिन अभी 2022 में क्या है रिसेंट अमेंडमेंट कर दिया, तो अब टोटल चार शेड्यूल्स इसके अंदर में कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर क्या है कि जो भी अथॉरिटी होती है प्रिजर्व करने के लिए या फिर जो भी डायरेक्टर को अपॉइंट करना होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में पावर होती है। तो अब यहाँ पर देखेंगे ये क्या स्टेटमेंट दे रहा है। कह रहा है the director of wild life preservation is appointed by the state government. So दोस्तों ये तो स्टेटमेंट साफ साफ गलत हो जाएगी। सपोज करो कोई हमारी जैसे नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व हमको देखने को मिलती है, तीनों स्टेट में देखने को मिलती है, जैसे केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु। तो अगर यहाँ पर जैसे कोई भी अगर स्टेट ओवरलिंक यानी कि ओवरलैप करती है तो यहाँ पर जो डायरेक्टर है कोई एक स्टेट गवर्नमेंट तो अपॉइंट कर नहीं पाएगी। ये तो थोड़ी कॉमन सेंस या फिर अंडरस्टूड वाली बात है। तो पहली स्टेटमेंट तो हमारी यहाँ से गलत हो जाएगी। और यहाँ एलिमिनेशन से भी करें तो एलिमिनेशन से भी यहाँ पर दो ऑप्शन कट गए। फिर सेकंड कह रहा है it bans trade and commerce in scheduled animals without a permit. So दोस्तों ये तो बहुत ईजी है, ये बिल्कुल जो बैन करता है, जो मतलब हम एनिमल को नहीं मार सकते अगर जब तक कि हमको कोई परमिशन ना हो, तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। फिर कह रहा है blue vanda and pitcher plants are the only two plants to be provided protection under the act. So दोस्तों ये भी स्टेटमेंट गलत है। जो हमारे पहले वाले यानी कि टोटल छः शेड्यूल्स थे ना, और जो शेड्यूल नंबर सिक्स है, तो इस शेड्यूल नंबर सिक्स के अंदर में छः स्पीशीज़ को डाल रखा है जैसे हम प्रोटेक्ट करेंगे, ना कि दो को। तो इसके अंदर में से जो छः स्पीशीज़ है, एक ब्लू वंदा भी है और यहाँ पर पिचर प्लांट भी है। तो और यहाँ पर कह रहा है कि खाली दो ही प्लांट आते हैं इसके अंदर में, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। तो हमारा जो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा वो सिर्फ और सिर्फ सेकंड स्टेटमेंट ठीक होगी। अब सेवन्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है कंसिडर द फॉलोइंग पेयर्स। यहाँ पर पॉल्यूटेंट दे रहा है और यहाँ पर इंपैक्ट की बात कर रहा है। सो दोस्तों जैसे पॉल्यूटेंट में दे दिया लेड, फ्लोराइड, नाइट्रेट, तो आप ऐसे समझो जैसे हमारा वाटर होता है, यानी कि जो भी हम पानी पीते हैं ना, उसके अंदर में आपने देखा होगा कि जो लेड है उसकी क्वांटिटी इतनी होनी चाहिए, फ्लोराइड की इतनी होनी चाहिए, नाइट्रेट की इतनी होनी चाहिए। और फिर आपने देखा होगा कि जैसे हमारी ये प्यूरिफिकेशन टेक्निक है, तो इसकी वजह से आपने ये भी देखा होगा कि जो हमारे मिनरल्स हमारी बॉडी को चाहिए होते हैं, ये क्या होते हैं, वो रिमूव हो जाते हैं इस प्योरिफिकेशन के प्रोसेस के अंदर में। फिर आपने देखा होगा जैसे ये बिस्लेरी की बोटल्स आती है या फिर ये एक्विफोना की बोटल्स आती है, तो इसके अंदर में इनका जो लेबल होता है इसमें लिखा रहता है विद एडिड मिनरल्स, यानी कि जो प्यूरिफिकेशन का प्रोसेस था इसके अंदर में जो मिनरल्स जा चुके हैं, रिमूव हो चुके हैं, तो इसमें बाद में एड ऑन करे गए हैं वाटर के अंदर में, क्योंकि ये जो वाटर है ये बहुत एसेंशियल पार्ट है हमारी ह्यूमन बॉडी का, और अगर इनकी या तो इनकी ज़्यादा मात्रा हो जाए या फिर इनकी क्वांटिटी कम हो जाए तो हमारी बॉडी के लिए डेंजरस मानी जाती है। तो जैसे यहाँ पर लेड है, तो अगर लेड की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है तो अगर ऐसा होता है तो हमारी बॉडी के अंदर में लीवर डिसीज़ देखने को मिलती है, किडनी डिसीज़ देखने को मिलती है, सही तरीके से यहाँ पर क्या है ये काम नहीं करती। तो ये स्टेटमेंट जो पॉल्यूटेंट है ना ये हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि ये कह रहा है अगर लेड अगर पॉल्यूटेंट है तो इससे क्या मिनामाता डिसीज़ होती है, तो पहली स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। तो लेड अगर ज़्यादा होगा पानी के अंदर में तो हमारी किडनी लीवर सही तरीके से काम नहीं करेगी, और अगर मरकरी की क्वांटिटी ज़्यादा होगी तो तब हमको देखने को मिलेगा मीनामाता डिसीज़। सो दोस्तों ऐसे याद रखना, एम से मरकरी, एम से मीनामाता। फिर सेकंड स्टेटमेंट हम देखते हैं क्या रहा है, फ्लोराइड। सो दोस्तों आपने देखा होगा कि अगर पानी के अंदर में फ्लोराइड की क्वांटिटी कम रह जाती है, अगर वो कम रहती है तो हमारा जो टूथ होते हैं, टीथ कह लो या फिर टूथ कह लो, इसके अंदर में जो हमारा इनेमल जो हमको दांतों को स्ट्रांग बनाता है, तो इससे हमारे दांत बहुत वीक हो जाएंगे अगर फ्लोराइड की क्वांटिटी कम हो जाती है तो। तो यहाँ पर कह रहा है कि अगर फ्लोराइड पॉल्यूटेंट है और इससे इम्पैक्ट क्या था, मिथेमोग्लोबिनीमिया, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि जो मिथेग्लोबिनीमिया है ये नाइट्रेट की कमी की वजह से होता है, और नाइट्रेट की कमी की वजह से क्या होता है कि इसको ब्लू बेबी सिंड्रोम भी बोला जाता है, यानी कि जो छोटे-छोटे बच्चे हैं ना उसकी स्किन क्या होती है, ब्लू कलर की हो जाती है, तो इसको मिथेग्लोबिनीमिया बोला जाता है। जैसे एनीमिया में क्या होता है, खून की कमी हो जाती है तो इसके अंदर में बॉडी नीली पड़ जाती है, तो सेकंड स्टेटमेंट भी गलत होती है। तो थर्ड कह रहा है नाइट्रेट से क्या होता है, डर्मेटाइटिस, तो ये भी स्टेटमेंट गलत हो जाती है। नाइट्रेट की कमी से हमको ब्लू बेबी सिंड्रोम देखने को मिलता है। और ये जो डर्माटाइटिस है ना, इसका मतलब ये होता है कि जो हमारी स्किन है ये थोड़ी स्वेलन, सूजन वगैरह या फिर रेडिश देखने को मिलती है। तो यहाँ पर क्या है कि ये हमको पता होना चाहिए कि पॉल्यूटेंट्स यानी कि लेड, फ्लोराइड, नाइट्रेट्स की क्वांटिटी कम ज़्यादा होने से क्या-क्या इफेक्ट आ सकता है। तो यहाँ पर हमारी तीनों स्टेटमेंट गलत है और क्वेश्चन में पूछ रहा है कि नॉट करेक्टली मैच, यानी कि इनमें से कौन सी करेक्टली मैच नहीं है, तो तीनों स्टेटमेंट गलत है, तो हमारा आंसर इसमें डी हो जाएगा, यानी कि वन टू थ्री यहाँ पर गलत, गलत है। एट्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है consider the following statement regarding ecological succession. So दोस्तों आपने देखा होगा कि जैसे इन्वायरमेंट इकोलॉजी के अंदर में क्या है, जैसे एक जनरेशन वन से लेकर के हम जनरेशन टू की तरफ जाते हैं ना, ऐसे ही क्या है कि ये हमारी दुनिया के अंदर में जो भी हमारी बायोडाइवर्सिटी हो, चाहे वो प्लांट्स की बात करो या फिर एनिमल्स की बात करो, तो जीन्स कह लो, जेनेटिक्स कह लो, कुछ भी कह लो, अब यहाँ पर क्या है कि इनका भी सक्सेशन देखने को मिलता है, यानी कि ऐसे समझो इनकी भी एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ये भी जाते हैं। तो सपोज करो जब पूरी दुनिया के अंदर में कोई भी नहीं था तो उस टाइम पर कोई भी लाइफ फॉर्म अवेलेबल नहीं थी। फिर धीरे धीरे यहाँ पर आपने देखा होगा रॉक फॉर्मेशन होती है, फिर धीरे धीरे यहाँ पर क्या होता है, छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स यहाँ पर आते हैं, फिर धीरे धीरे क्या है कि स्पीशीज़ बनने लग जाते हैं, फिर यहाँ पर स्पीशीज़ क्या है कि ये धीरे धीरे कम्युनिटी बन जाती है, यानी कि पहले एक कम्युनिटी होती है, फिर धीरे धीरे दो तीन कम्युनिटी आने लगते हैं, धीरे धीरे इवोल्यूशन होता है, फिर यहाँ पर ह्यूमंस आने लगते हैं। तो ये एक जो सिंपल प्रोसेस है ना, ये एक सक्सेशन का प्रोसेस है। तो अब ऐसे ही इकोलॉजिकल सक्सेशन होती है। तो अब ऐसे समझो जैसे यहाँ पर इकोलॉजिकल सक्सेशन हुई, हमने इसको डिवाइड करा तीन पार्ट में, हम डिवाइड करेंगे कि जो प्रोसेस होता है इकोलॉजिकल सक्सेशन का, यानी कि जो पहला पार्ट होता है उसको बोला जाता है पायनियर सक्सेशन। तो जैसे पायनियर का मतलब क्या होता है कि जनक, यानी कि जब पहली बार कोई चीज़ होगी जैसे रॉक फॉर्मेशन बनती है तो हम कह सकते हैं कि ये पायनियर सक्सेशन है। फिर उसके बाद में क्या होता है कि धीरे धीरे जैसे ये सपोज करो इनको बहुत ज़्यादा टाइम पीरियड लगता है एक एक सक्सेशन में, जैसे 100 साल 200 साल, तो यहाँ पर जो पहले वाला सक्सेशन होता है उसको बोला जाता है पायनियर सक्सेशन। और सपोज करो जो एंड वाला सक्सेशन होता है, हम सपोज करते हैं यहाँ पर लास्ट जो है वो टेंथ है, तो हम इसको कहते हैं लास्ट वाले को क्लाइमैक्स सक्सेशन, है ना, ये टर्म हो गया। अब ये जो इसके बीच वाला टाइम पीरियड होता है, यानी कि इसके बीच में जो भी सक्सेशन देखने को मिलेगा दो तीन चार पाँच इस तरीके से नौ, तो हम इस वाले को बोलते हैं सीरल सक्सेशन। तो ये हो गया। फिर आपने ये भी देखा होगा जो इकोलॉजिकल सक्सेशन है इसको दो तीन पार्ट में डिवाइड कर रखा है, जैसे एक प्राइमरी सक्सेशन होता है, फिर सेकेंडरी सक्सेशन होता है। तो प्राइमरी सक्सेशन होता है जो पहले सबसे पहला होता है, फिर उसके बाद में क्या है कि जब जब प्राइमरी सक्सेशन एक तरीके से एक्सटिंक्ट हो जाता है तो उसके बाद में सेकेंडरी सक्सेशन देखने को मिलता है, और ये थोड़ा फास्ट देखने को मिलता है प्राइमरी वाले से। तो ये हो गया। तो देखो ये हो गया पहले वाला पायनियर सक्सेशन, लास्ट वाला हो गया क्लाइमैक्स क्लाइमैक्स सक्सेशन, और जो इसके बीच वाले हो गए उसको बोला जाता है सीरल सक्सेशन। अब यहाँ पर क्या होता है कि जो अब ऐसे समझो ये थोड़ा क्या है चेंज तो हो रहा है, तो अब यहाँ पर किसी एक पर्टिकुलर एरिया, सपोज हम इंडिया की बात करते हैं, अब एक पर्टिकुलर एरिया इंडिया हो गया, तो इस इंडिया के अंदर में जो हमारा सीक्वेंस है कम्युनिटी का, यानी कि वो एक एरिया में चेंज हो रही है कम्युनिटी, उसको बोला जाता है सीरे, यानी कि एस ई आर ई। तो यहाँ पर बोला जाएगा अगर एक पर्टिकुलर एरिया में कोई कम्युनिटी चेंज हो रही है उसको बोला जाता है सीरे। तो ये सारा हमने अपना बेसिक जान लिया। अब यहाँ पर इकोलॉजिकल सक्सेशन के बारे में स्टेटमेंट को पढ़ेंगे। कह रहा है the entire sequence of communities that are successively change in a given area is called sere. So दोस्तों ये स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर एक पर्टिकुलर एरिया में कोई कम्युनिटी चेंज हो रही है तो उसको सीरे बोला जाता है। सेकंड कह रहा है कि secondary succession is faster than primary succession, ये स्टेटमेंट भी ठीक है। अब यहाँ पर थर्ड कह रहा है कि xerarch succession in plant takes place in wet areas. So दोस्तों अब यहाँ पर ऐसे समझो जो हमारा ये सक्सेशन हो रहा है ना, अब ऐसे समझो अगर कहीं पर पानी में चेंज हो रहा है, यानी कि आप ऐसे समझो इस सक्सेशन को हमने दो पार्ट में और क्लासीफाई कर रखा, एक होता है हाइड्रार्क और एक होता है जेरार्क। तो जैसे हाइड्रा का क्या मतलब होता है, मतलब होता है वाटर, यानी कि अगर हमारा सक्सेशन कहीं पर पानी यानी कि वेट एरिया में देखने को मिलता है तो उसको बोला जाता है हाइड्रार्क, और वही सक्सेशन अगर हमको ड्राई यानी कि सूखे एरिया में देखने को मिलता है उसको बोला जाता है जेरार्क। तो यहाँ पर स्टेटमेंट में कह रहा है कि जो जेरार्क सक्सेशन है प्लांट्स का वो take place in wet areas. देखो वेट का मतलब होता है गीला और गीले का मतलब होता है जहाँ पानी अवेलेबल होगा, पानी का मतलब होता है हाइड्रा, तो यानी कि वेट एरियाज जहां पर बात करेगा उसका मतलब होगा हाइड्रार्क, ना कि जेरार्क। तो ये स्टेटमेंट हमारी गलत हो जाएगी, तो हमारा जो आंसर होगा वो वन एंड टू सिर्फ और सिर्फ करेक्ट हो जाएंगे इसमें। अब यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है with reference to captive breeding consider the following statement. So दोस्तों यहाँ पर आपने देखा होगा कि जो हमारी स्पीशीज है ये क्या है कि धीरे धीरे एक्सटिंक्ट होती जा रही है, बहुत सारी वैरायटी ऑफ स्पीशीज है, तो इनको रोकने के लिए, विलुप्त होने के लिए सरकार ने क्या करा, कैप्टिव ब्रीडिंग का कंसेप्ट लेकर के आए। तो ऐसा समझो कैप्टिव ब्रीडिंग क्या है कि इनको पकड़ा जाएगा और यहाँ पर ब्रीडिंग कराई जाएगी उन स्पीशीज की जो विलुप्त होने की कगार है। तो अब यहाँ पर ये जो कैप्टिव ब्रीडिंग है ना, इसके ऐसे समझो कोई सेंटर भी तो होंगे कहाँ पर ये इनका ब्रीडिंग प्रोसेस चलाएंगे। तो यहाँ पर सरकार ने बोला कहीं भी हमारे नेशनल पार्क है, बायोडाइवर्सिटी मतलब नेशनल बायो रिजर्व है, यहाँ पर हो गई जू वगैरह हो गए, हम यहाँ पर क्या है इसको इस्टेब्लिश कर लेंगे। तो इस कैप्टिव ब्रीडिंग की बात करें पूरी दुनिया के अंदर में या फिर पूरे इंडिया में, तो सबसे पहला जो बनाया गया था कैप्टिव ब्रीडिंग वो इंडिया के अंदर में बनाया गया था, और वो भी ओडिशा के अंदर में ये कैप्टिव ब्रीडिंग पहली बार बनाया गया था। तो कह रहा है it provides a means for conserving species that may not survive in the wild. तो ये स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। कह रहा है कि ये वो स्पीशीज होंगी जिनको हमको कंजर्व करना है और वो अपने वाइल्ड यानी कि जहां पर वो रहती है वो सर्वाइव नहीं कर पाती, जिसकी वजह से ब्रीडिंग वगैरह कराई जाती है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। सेकंड कह रहा है in India only zoos are permitted to conduct captive breeding programme. So दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। जब भी ये ओनली वर्ड्स आता है ना किसी भी स्टेटमेंट में तो हमको क्या है चौकन्ना हो जाना, वहां पर ये फंसा सकता है। तो ये सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। और अगर हम इसको एलिमिनेट से भी करें सेकंड वाले को तो हमारा आंसर साफ साफ वन एंड थ्री हो जाएगा। और यहाँ पर थर्ड कह रहा है कि Nandankanan is the first ever captive breeding centre for creating awareness of wild life in India. तो ये जो नंदन, ये नंदनकानन ये क्या है कि कैप्टिव ब्रीडिंग सेंटर है, ये ओडिशा के अंदर में है। तो यानी कि थर्ड स्टेटमेंट भी हमारे यहाँ पर ठीक है, तो हमारा आंसर सी इसके अंदर में हो जाएगा, one and three are correct. तो आज का लास्ट का टेंथ क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है recently seen in the news Tanner scale can be best describe as which one of the following. So दोस्तों आपने देखा होगा कि सपोज करो ये क्या है कि एक लड़का है, तो आप ऐसे समझो कि जो ये टैनर है ना एक आदमी था, यानी कि ब्रिटिश का एक आदमी था। तो इसने क्या करी, अपनी कुछ एक एक्सपेरिमेंट करा। तो यहाँ पर इसने प्यूबर्टी के बारे में बताया। तो जो प्यूबर्टी का कंसेप्ट है ना, जैसे मेल के अंदर में और यहाँ पर फीमेल के अंदर में, तो इसने बताया कि इस मतलब प्यूबर्टी के टाइम के अंदर में हमको स्टेजेस देखने को मिलती है, जिससे क्या होता है कि हमारा जो फिजिकल डेवलपमेंट होता है, हमको टाइम के साथ में इसमें चेंजमेंट देखने को मिलता है। जैसे इसने बहुत सारी स्टेज बनाई, स्टेज 1 2 3 4 5, इस तरीके से क्या है कि टाइम के हिसाब से यहाँ पर हमारी बॉडी ग्रो करती है मेल की और फीमेल की। तो इसने टैनर स्केल ने ये हमको बताया है। तो अब यहाँ पर इसकी स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, क्या रहा है, scale to measure the progress of nations that ratified the United Nation Convention on Biological Diversity. So दोस्तों ये स्टेटमेंट हमारी गलत हो जाएगी। तो सेकंड कह रहा है scale to measure the degree of human life lost in natural disaster such as cloud burst and landslides, ये भी स्टेटमेंट हमारी गलत हो जाएगी। थर्ड कह रहा है scale describing the onset and progression of pubertal changes based on external sex characteristics. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी। ये टैनर स्केल को टैनर स्टेज भी बोला जाता है, तो थर्ड स्टेटमेंट हमारी यहाँ पर ठीक हो जाएगी। फोर्थ कह रहा है scale used to be describe the PM 2.5 and PM 10 content in the surrounding air. So ये स्टेटमेंट हमारी गलत हो जाएगी। सो दोस्तों ये थे हमारे आज के 10 question. So thank you guys.